besan ke laddu ज़रूर बनाई जाती है और इसे काफ़ी ज़्यादा पसंद भी की जाती है। तो आज मैं आपके साथ परफेक्ट माप के साथ जो है बेसन के लड्डू की रेसिपी शेयर करूँगी। और इस लड्डू को बनाने में हमने जो है बारीक वाले बेसन का यूज़ किया और देख सकते हैं कितने दानेदार हमारे ये लड्डू जो है बनकर तैयार हुए हैं। खाने में तो इतनी ज़्यादा टेस्टी है कि अगर आप इसे एक बार खाओगे बनाकर तो इसे बार बार खाना चाहोगे। और साथ ही हमने इस वीडियो में जो है शक्कर से तगार कैसे बनाते हैं वो भी बताया है, जो कि बेसन के लड्डू में बनाने में हमें जो है तगार की ज़रूरत होती है, जिसे हम बूरा भी कहते हैं। तो चलिए क्या है दानेदार बेसन के लड्डू बनाने का राज देखते हैं इस वीडियो में आज। तो वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से अंत तक बने रहिए, स्टेप बाय स्टेप को फॉलो कीजिए तो आपके भी जो है बेसन के लड्डू एक ही बार में परफेक्ट दानेदार बनकर तैयार होंगे। तो चलिए बिना देर किए आज की हमारी ये बेसन के लड्डू की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमें बेसन के लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले जो चाहिए होगी वो है बेसन। तो यहाँ पर हमने रेगुलर नॉर्मल बारीक वाले बेसन का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास मोटे दानेदार वाले बेसन हो तो आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। ये बारीक वाले बेसन से भी जो है हमारे लड्डू काफ़ी जो है दानेदार बनकर तैयार होते हैं। तो सबसे पहले हम बेसन को जो है छान कर तैयार करेंगे। इसके लिए हमने बाउल में एक छन्नी रखा है और इसमें हम डालेंगे तीन कप बेसन। तो यहाँ पर हमने ये तीन कप बेसन डाल दिया है और अब हम इसे अच्छे से छान लेंगे ताकि बेसन में कोई गुठली वगैरह हो तो सारा जो है छान कर बराबर हो जाए। तो देखिए इस तरीके से हमने जो है बेसन को छान कर तैयार कर लिया है। तो इसे हम रख देते हैं साइड में और यहाँ पर हमने ये डेढ़ कप शुगर लिया है। तो अब हम शुगर से बनाएँगे बूरा, जिसे हम तगार भी बोलते हैं। आप चाहे तो मार्केट वाला रेडीमेड बूरा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं लड्डू बनाने के लिए। हम घर पर बनाकर तैयार करेंगे तो इसके लिए हमने गैस पर कढ़ाई रखा है। इसमें हम डेढ़ कप शुगर डाल देते हैं और आधा कप हम यहाँ पर पानी डालेंगे और हमें गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देना है और लो फ्लेम पे हमें शुगर को मेल्ट करना है जब तक कि शुगर जो है पानी में अच्छे से घुल ना जाए। तो ध्यान रखें हमें इसे लो फ्लेम पे ही मेल्ट करना। अभी हमें गैस का फ्लेम जो है तेज़ नहीं करेंगे। अगर हम शुगर को तेज़ आंच पे मेल्ट करेंगे तो शुगर जो है अच्छे से मेल्ट नहीं हो पाएगी क्योंकि हमने इसमें पानी कम ऐड किया है। तो इसे हमें लो फ्लेम पे इसी तरीके से लगातार चलाते हुए शुगर को मेल्ट कर लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं शुगर जो है अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और अब हम गैस का फ्लेम जो है बढ़ा देंगे और इसे हम यहाँ पर इसी तरीके से लगातार चलाते हुए तीन से चार मिनट के लिए पकाएँगे। हमें चाशनी को जो है वाइट करना है, जमने की कंसिस्टेंसी तक इसे पकाना है। तो इस तरीके से लगातार चलाते रहें। अगर आपको लगे कि चाशनी जो है साफ़ नहीं दिख रही है तो आप इसमें दो टेबल स्पून मिल्क डालकर चाशनी में जो है उबाल जब आ जाएगी तो आप ऊपर के झाग को जो है निकाल सकते हैं। इससे आपकी चाशनी जो है साफ़ बनेगी। तो आपका जो बूरा है, तगार है, वो भी जो है पूरा वाइट कलर का बनकर तैयार होगा। यहाँ पर हमारा जो चाशनी है बिल्कुल साफ़ है, आप देख सकते हैं पूरे वाइट कलर की है। तो हमें इसमें दूध डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है।
तो यहाँ पर इस तरीके से लगातार चलाते रहें और देख सकते हैं साइड साइड से जो है शुगर जो है जमना शुरू हो चुकी है। तो हम इसे गैस का फ्लेम बंद कर दिए हैं और अब हम इसे लगातार चलाते हुए ठंडा करना है। जैसे जैसे ये ठंडी होगी शुगर जो है जमनी शुरू हो जाएगी। तो इस बात का ध्यान रखें, आपको लगातार चलाते रहना है, नहीं तो इसमें ढेले जो है बड़े बड़े बन जाएँगे शुगर के, तो उसे फिर मिलाने मुश्किल हो जाएगी। तो इस तरीके से हमें मिक्स करते हुए इसका जो है बूरा जो है बनाकर तैयार करना है। देखिए धीरे धीरे जो है ये दानेदार जो है बनकर तैयार होगी। अगर इसमें जो है छोटे छोटे ढेले पड़ जाते हैं तो बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप उन ढेले को तोड़कर वापस से जो है मोटी छन्नी में छान कर जो है इसका बूरा तैयार कर सकते हैं। तो देख सकते हैं ये अच्छे से बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है हमारा बूरा। यहाँ पर हमने ये मोटी वाली छन्नी ली है, इसमें हम इसे डाल देते हैं ताकि इसमें जो मोटे मोटे ढेले हैं वो छान कर अलग हो जाए। तो इस तरीके से हम इसे छान लेंगे ताकि एक सा जो है हमारा बूरा बनकर तैयार हो जाए। और ये जो मोटी मोटी ढेले हैं इसे आप वापस से जो है मिक्सी में हल्का सा ग्राइंड करके छान कर ले सकते हैं, या फिर आप कोई भारी चीज़ से इस तरीके से दबा दबा कर इसका जो है ढेले को तोड़कर छान कर ले सकते हैं। तो ये हमारा जो है दानेदार बूरा जो है बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है besan ke laddu के लिए, देख सकते हैं। तो इसे हम रख देते हैं साइड में और चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पर हमने गैस पर एक कढ़ाई रखा है, इसमें हम डालेंगे तीन चौथाई कप घी। अगर आप मेल्टेड घी ले रहे हैं तो आप यहाँ पर एक कप घी का इस्तेमाल कीजिएगा। हमने हल्का सा जमा हुआ घी का इस्तेमाल किया है, इसलिए हमने यहाँ पर तीन चौथाई कप लिया है। डिपेंड करती है कि आपकी जो बेसन है कितनी घी एब्जॉर्ब करती है। तो यहाँ पर अब हम ऐड करेंगे, हमने जो बेसन छान के रखा था वो हम यहाँ पर डाल देंगे और इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है जब तक कि जो है बेसन घी में अच्छे से मिक्स ना हो जाए। तो इसे हम इसी तरीके से मिलाते हुए जो है बेसन को घी में अच्छे से मिक्स कर लिए हैं, देख सकते हैं। और अब हम बेसन को लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे भूनेंगे लगातार चलाते हुए। तो शुरुआत में आपको बेसन जो है काफ़ी ड्राई लगेगी, लेकिन जैसे जैसे बेसन भुनेगी इसमें जो है खुद ही घी छोड़ना शुरू कर देगी। तो आपको और घी ऐड करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो देख सकते हैं यहाँ पर बेसन का जो है हल्का सा कलर चेंज हो चुका है। तो जैसे जैसे ये भुनेगी इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और बेसन भी ढीली पड़ते जाएगी। तो इसे हम इसी तरीके से लगातार चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पे भुनेंगे जब तक कि जो है बेसन का कलर जो है हल्का सा चेंज ना हो जाए और इसमें अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। तो बेसन को भूनते वक्त पेशेंस रखें, आराम से भूनने दीजिए। अगर हम जल्दबाजी करेंगे, तेज़ आंच पे बेसन को भूनेंगे, बेसन तो ब्राउन हो जाएगी, जल जाएगी, जिससे हमारा जो है लड्डू का टेस्ट जो है वो ख़राब हो जाएगी। तो अच्छे लड्डू के टेस्ट के लिए हमें बिल्कुल लो फ्लेम पे ही बेसन को भुनना है, धीमी धीमी आंच पे। इससे लड्डुओं का स्वाद और भी जो है ज़्यादा बढ़ जाती है। तो जैसे जैसे हम भुनेंगे आप देख सकते हैं इसका कलर भी जो है हल्का हल्का सा जो है चेंज होने लगा है। तो इस स्टेज पे आपको जो है बिल्कुल भी रुकना नहीं है, लगातार चलाते रहना है। चलाते हुए हमें इसे भुनना है और देख सकते हैं बेसन जो है कितना सारा जो है घी भी छोड़ चुकी है।
तो ये हमारा जो है बेसन जो है काफ़ी अच्छे से भून गई है। इस स्टेज पे हम बेसन को जो है दानेदार बनाने के लिए इसमें थोड़ा सा जो है पानी के छींटे मारेंगे। इससे बेसन में काफ़ी सारा जो है झाग बनेगी और हमारा जो बेसन है वो दानेदार हो जाएगा तो हमारे लड्डू भी जो है दानेदार बनकर तैयार होगी। तो यहाँ पर हमने गैस का फ्लेम जो है बंद कर दिया है और इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए हल्का सा ठंडा होने तक इसे जो है चलाते रहना है। हमें बेसन को ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। जब ये हल्की सी ठंडी हो जाएगी, हाथों से छूने लायक हो जाएगी, तब हम यहाँ पर ऐड करेंगे इलायची का पाउडर फ्लेवर के लिए। तो यहाँ पर हम ये वन टीस्पून इलायची का पाउडर डाल देते हैं और इसे भी डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद हम यहाँ पर ऐड करेंगे जो हमने शक्कर से जो बूरा बनाकर तैयार किया था, जिसे हम तगार भी बोलते हैं, इसे हम डाल देते हैं और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने इसे इसी तरीके से मिलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसे हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर हम इसे इस तरीके से रब करते हुए मिलाएँगे। इसे हमें जो है एक एक दाना जो है खोलना है, इससे हमारे जो है लड्डू जो है दानेदार बिल्कुल बनकर तैयार होगी। तो इस तरीके से हाथों से हमें जो है रब करते हुए इसे अच्छे से मिक्स करना है।
तो
तो ये हमारा मिक्स जो है लड्डू बनाने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुकी है और अब हम इस मिक्स से लड्डू बना लेते हैं। तो यहाँ पर हमें लड्डू बनाने के लिए ये कप लिया है, इसमें हम थोड़ा सा जो है लड्डू वाला मिश्रण भरेंगे। इससे हमारे जो लड्डू है सारे एक ही साइज़ के बनकर तैयार होंगे। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप कोई भी स्पून सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप जितने बड़े आकार के जो है लड्डू बनाना चाहते हैं उसी अकॉर्डिंग मिक्स लें। यहाँ पर मैं मीडियम साइज़ के जो है लड्डू बना रही हूँ, आप चाहे तो इससे छोटे आकार के भी बना सकते हैं। तो ये हमारा जो है एक लड्डू बनकर तैयार हो चुका है। मैं इसी प्रकार से आपको सेम जो है दूसरे लड्डू भी बनाकर दिखाती हूँ। देखिए इसी प्रकार से जो है हम हाथों से दबाते हुए इसे हम एक लड्डू का आकार देंगे। तो ये हमारा जो है लड्डू जो है बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसी प्रकार से जो है हमने सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लिए हैं, देख सकते हैं। तो जब आप भी इसी परफेक्ट माप के साथ लड्डू बनाएँगे तो आपके भी लड्डू जो है इतनी ही परफेक्ट बनकर तैयार होंगे, आप देख सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट लड्डू बनकर तैयार हुए हैं। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और स्टेप बाय स्टेप को फॉलो करते हुए ये लड्डू बनाएँगे तो आपके भी लड्डू जो है एक ही।